अब यो सफाई वाली, मेरी गाड़ी बहुत गंदी हो गई है, चल उसे साफ कर ले माफ कीजिएगा पर मैं कोई सफाई वाली नहीं हूँ हरे अब गाड़ी साफ कर रही है, तो सफाई वाली हुई ना अब टाइ मत खराब कर, चल मेरी गाड़ी साफ कर दे हरे वो तो मेरी गाड़ी के ऊपर थोड़ी सी धूल थी तो मैं बस उसे ही साफ कर रही थी तो मेरी गाड़ी के ऊपर भी थोड़ी सी धूल है साफ कर देगी तो तेरे हाथ गिस ने जाएंगे अब चल पड़ा पड़ कर में आपसे कहा कि मैंकोई सफाई वाली नहींु हूँ और अगर आपको अपनी गाड़ी साफ ही करवाली है और यह लो पर पिर अए हैं अगर मै चाहें न तो तो इससे फोन कर सकती हूँ, तुझसे कहीं ज़्यादा महंगा और अच्छा फोन है मेरे पास, समझी, तो ठीक है, अपने इस महंगे फोन से किसी सफाई वाले के पास पोन कर लो, वो आएगा, तुम्हारी गाड़ी साफ करेगा और चला जाएगा, नहीं, अब वो मेरी गाड आब, अगर मैं बद तमीजी करने पैं आगे न तो तुझे पता भी निया मैं क्या कर दूँगी तेरे साथ, उ तो शाहिए जानते नहीं मैं कौन हूँ, मैं यही घड़े-घड़े तेरे पुरे खांदान को खरीच सकती हूँ, इतनी आमीर हूं, मैं समझी, अच्छा कहीं ऐसा नहो कि तुम्हें तुम्हारा खांदा नहीं आदा जाए। अब मेरी समझ में आ गया कि तु ऐसे काम नहीं करेगी। कोई बात नहीं। तुम जैसे लोगों को मैं जानती हो, तुम कैसे काम करते हो। मुरे दो हजार उपे हैं। ये पैसे उठा और मेरी गाड़ी साफ कर रहा है। समझी। अरे मैम, ये क्या? आपकी पैसे क्यों उठा रही हैं। और ये गाड़ी, आप अपनी गाड़ी को साफ कर रहे हो। निखिल, तेरा धिमाग खराव है कि गाउं की गवार है। अरे इसे मैड़म मैड़म मत बोल, इन जैसों की नए उकात नहीं है मैड़म तुने की। तुम पागल होगी हो कैशिखा, तुमे क्या बकवास कर रही हो। तुम मैं पता है, जिनके बारे में तुम इतना उल्टा सीधा बोल रही हो, ये है कौन। आज इस कंपनी में तुम इंट्रिव्यू देने आई हो ना, उसकी ओनर है। क्या, ये डियस कंपनी की ओनर है। जी हाँ, ये डियस कंपनी की ओनर है।